नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP लेखपाल एवं यूपी पुलिस भर्ती 2022 संविधान प्रैक्टिस सेट 23 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट 22 तक देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP लेखपाल, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, बानवेवें संविधान अधिनियम के माध्यम से भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित भाषाओं में से किसे शामिल नहीं किया गया? यहाँ पर नहीं किया गया पूछा जा रहा है। दिया है बोडो, मैथिली, संथाली या कन्नड़। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, कन्नड़। तो कन्नड़ भा, भाषा को जो है शामिल नहीं किया गया था। तो इसमें देखिए बोडो, मैथिली, संथाली और एक और भाषा थी डोगरी, ये चार भाषाओं को जो है आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था बानवेवें संविधान संशोधन द्वारा। कन्नड़ उसमें नहीं था, तो चारों एक साथ भाषा शामिल की गई थी। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन के अनुसार संशोधन किया गया था? पैंतीसवां, बयालीसवां, इक्यानवां या बहत्तरवां? तो संविधान की प्रस्तावना में पूछ रहा है कि किस संशोधन के अनुसार संशोधन किया गया था, तो ये हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ पचपन या उन्नीस सौ सत्तावन में? तो भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था दिया है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन किया गया था और जो संशोधन किए गए थे वो अनुच्छेद थे पंद्रह, उन्नीस, पचासी, सत्तासी, एक सौ चौहत्तर, एक सौ छिहत्तर, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बहत्तर, तीन सौ छिहत्तर, ये सब अनुच्छेदों का जो है संशोधन किया गया था।
क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं, संविधान का कौन सा संशोधन सरकार में निजी उच्च शिक्षा संस्थानों के रूप में अन्य पिछड़े वर्ग के लिए 27% आरक्षण प्रदान करता है? तो कौन सा संशोधन है जिसमें 27% आरक्षण का बात कही गई है अन्य पिछड़े वर्ग के लिए, ओबीसी के लिए? दिया है इक्यानवेवां, बानवेवां, तिरानवेवां या चौहत्तरवां। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा तिरानवेवां संविधान संशोधन 2005 के अंतर्गत हुआ था ये, 2005 में। क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस अनुच्छेद के अनुसार वैध कारणों के आधार पर राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है तीन सौ छप्पन, तीन सौ नौ, तीन सौ सत्तर या तीन सौ बहत्तर। तो इसमें देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका तीन सौ छप्पन, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन में लगता है। क्वेश्चन नंबर छः पर आते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग का पहला पुरुष सदस्य कौन बना? अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, प्रशांत भूषण या आलोक रावत। तो महिला, राष्ट्रीय महिला आयोग का पहला पुरुष, इसमें पूछा जा रहा है सदस्य कौन बना था? तो आलोक रावत, आलोक रावत बने थे। वर्तमान में देखा जाए तो रेखा शर्मा है राष्ट्रीय महिला आयोग के कार्यकारी अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के आठवें अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसने पदभार ग्रहण संभाला? तो ये संभाले थे अरुण कुमार मिश्रा। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता जो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? ऑप्शन इसमें दिया है असम, नागालैंड, मेघालय या त्रिपुरा। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, नागालैंड। क्वेश्चन नंबर नौ है, धार आयोग और जेवीपी समिति के गठन का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य पूछ रहा है क्या था। पहला देखिए ऑप्शन दिया है निर्वाचक बनाने के लिए, बनाने के कार्यों के निपटान के लिए, और बी दिया है देश को राज्यों और संघ शासित प्रदेशों में विभाजित करने की व्यवहार्यता देखना, और सी दिया है भाषाई आधार पर आधारित राज्यों के पुनर्गठन की व्यवहार्यता देखना, और डी दिया है प्रशासनिक सुविधा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की व्यवहार्यता देखना। तो इसमें जो है राइट आंसर सी होगा। इसमें इस समिति का यानी जे वी पी समिति के गठन का उद्देश्य था कि भाषाई आधार पर आधारित राज्यों के पुनर्गठन की व्यवहार्यता को देखना। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों की सूची दी गई है?
दिया इसमें पहली अनुसूची, दूसरी, चौथी और छठी अनुसूची। इसका राइट आंसर हो जाएगा जिसमें राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों की सूची दी गई वह है पहली अनुसूची, तो ए इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। उन्नीस सौ तिरपन में पहला पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्षता में नियुक्त किया गया था। किसे नियुक्त किया गया था? काका कालेलकर, बीपी मंडल, बीपी सिंह या पीवी नरसिम्हा राव। तो इसमें जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा ए काका कालेलकर। तो उन्नीस सौ तिरपन में काका कालेलकर की अध्यक्षता में जो है पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया था और हालांकि अपनी रिपोर्ट ये सौंपे थे। उन्नीस सौ तिरपन में गठन किया गया था, रिपोर्ट उन्नीस सौ पचपन में ये सौंपे थे पिछड़ा वर्ग आयोग। क्वेश्चन नंबर बारह पर आते हैं। दिया है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक है, क्या है ये? फास्ट ट्रैक कोर्ट है या नॉन गैजेटेड संगठन है, ये केंद्र सरकार का विभाग है या निजी कंपनी है? तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट है। कोर्ट मीन्स न्यायालय, यह शीघ्रगामी निपटारे के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। यूएनओ का मुख्यालय में स्थित है। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, जेनेवा या वियना। तो ये है कहाँ पर? न्यूयॉर्क में। इसकी स्थापना अगर पूछेगा तो 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी यूएनओ की। न्यूयॉर्क जो है अमेरिका का मुख्य शहर है। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं। एक सहकारी समिति में पालन किए जाने वाला सिद्धांत कौन सा है? एकाधिक वोट या एक आदमी एक वोट या कोई वोट नहीं या एक हिस्सा एक वोट। तो इसमें देखिए राइट जो आंसर होगा वह है एक आदमी एक वोट, एक आदमी एक वोट। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ओबीसी के वर्ग में क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए नियुक्त समिति का नाम क्या था जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और उसे स्वीकार कर लिया गया? तो उस समिति का नाम पूछा जा रहा है। तो उस समिति का नाम था रामनंदन समिति। सी इसका राइट आंसर होगा रामनंदन समिति। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से किस धार्मिक समुदाय को 30 जनवरी 2014 को भारत सरकार द्वारा अल्पसंख्यक का दर्जा दिया गया था? तो अल्पसंख्यक का नाम बताना है, सिख, बौद्ध, जैन या पारसी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, जैन धर्म को अल्पसंख्यक का दर्जा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार कितनी भाषाओं को कार्यालयी भाषा का दर्जा दिया गया है? पंद्रह, अठारह, बाईस या पच्चीस। तो इसका राइट आंसर होगा इसमें सी, बाईस भाषाओं को।
तो पहले ये थी 18 भाषाएं थी, लेकिन जो है बानवे संविधान संशोधन किया गया यानी आठवीं अनुसूची को 2003 में, तो उसमें संशोधन के बाद जो है वर्तमान में 22 भाषा हो गई हैं। क्वेश्चन नंबर 18 पर आते हैं, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? 2010, 2011, 2012 या 2013 में? तो आम आदमी पार्टी यानी आप का जो है गठन किया गया था 2012 में। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 26 नवंबर 2012 को संविधान दिवस के अवसर पर जो है तिरसठवीं वर्षगांठ थी, जंतर मंतर दिल्ली में इसकी गठन किया गया था आप पार्टी की। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री को भारत रत्न पुरस्कार दिया गया? बीपी सिंह, मोरारजी देसाई, चरण सिंह या मनमोहन सिंह? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें B Morarji Desai. Question number 20 पर आते हैं, दिया है 26 जनवरी 2002 के कानून के अनुसार भारतीय तिरंगे को फहराने के नियमों में से निम्न में से क्या सत्य नहीं है? क्या सत्य नहीं है इसमें पूछा है, तो इसमें ए सही है कि आम जनता को अपने घरों में ध्वज फहराने का अधिकार नहीं है, ये सत्य नहीं। आम जनता अपने घरों में झंडा फहरा सकती है तिरंगे, यही जो है सही नहीं है। ये पूछा है कौन नहीं है, तो ये सही नहीं है, यानी कि सही है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।